तो लाओ ये दोनों बकरियां दे दो मुझे दोनों बकरियां? किन्तु मैंने तो केवल अपनी छोटी बकरी के विक्राइगी बात की थी देखो तुम अपने वचन से फिरो मत मैंने तुम्हारे साथ तुम्हारी दोनों बकरियों का मूल निर्धारित किया था भूल गई क्या? किन्तु मैंने तो केवल एक ही बगरी का मूल ले तै किया था तो क्या मैं आसत्य बोल रहा हूँ? ठीक है, तो फिर आप इन लोगों से ही क्यों नहीं पूछ लेते? बताओ बंदू हाँ बंदू, इन्होंने तो पहले ही साफ साफ पूछ लिया था आपसे कि आपकी बड़ी बखरी के साथ छोटी बखरी का मूल तै कर लू और आप मांग भी गये थे अब जब दूनों बखरीयों का मूल तै हो गया है तो आप पीछे नहीं हर सकते किन्तु ये तो छल है मैंने तो केवल एकी बखरी का मूले पे किया था बहला कोई एक बखरी के मूले में दो बखरीयां क्यों बेचेगा वो मैं नहीं जानता देखो, मेरे पास दो दो साक्षी हैं तुम्हारे पास क्या है चलो ये लाओ देदो बखरीया रोना बन करो जो रोता है वो खोता है और जैसे को तैसा प्रतियुक्तर देना सीखो जैसे लोगों के साथ यही उक्तिकारे करती है और इस प्रकार कील के साथ साथ उस नाविक से हमने उसकी नौबी हडप ली वा भाईया वा अरे कोई ठगी के गुण तो आपसे सीखे भाईया कोई दूसरा क्यों सीखे सीखने के लिए हम है न क्यों भाईया सिखाएंगे ना हमें हाँ हाँ अवश्य इसलिए तो तुम दोनों का साथ रखता हूँ इस विद्या में ना तो धन लगता है ना ही कोई वस्तू बस आखेट करना होता है वो भी उन लोगों के साथ जो दिखने में बहुत ही सीधे साधे और भोले लगते हो जैसे वो पकरी वाला यह यहां आ रहा है और इसके साथ यह कौन है अभी दिखाता हूँ मैं उसे अरे भाईया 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 काहे बल दिखा रहा है वो भाईया तोरा दर से तो बाग सींग अजगज पूरा जंगल छोड़ कर भाग गए इस बिचारा तो सांती पूरवक हांद जोड़के हांद जोड़ो हांद जोड़के खड़ा है आपके समक्स फिर यहां आया क्यों है पूचिव आपने इसको इतना सारा थंदिया था ना वो तो कोई दस्यू लेके भाग गया अभी विचारा भुक है मर रहा है कुछ खाने के लिए नहीं है तो कुछ विक्रह करने आया था आपके पास परन्तु इसके पास विक्रह के लिए है क्या यह है मेरे पास परन्तु हम क्या करेंगे इसका नहीं चाहिए यह हमें अरे अरे फिर तो सुधानी है आपको सो हम लक्ष्वी चलके आ रही है आपके पास और आप बना कर रहे हैं वो कैसे इसके बदले इसको किवल एक मुठी चावल ही तो चाहिए बस एक मुठी चावल क्यूं भाई लाभी लाभ है भाईया यह मोल लाभ का है पती हां नहीं लेलो इसे अरे एक मुठी चावली तो मांग रहा है मूर्ग फिर तो उचित है यह मुझे दे दो और मेरी पत्नी से एक मुठी चावल लेलो तो फिर तय हुआ एका बदले में आप एको एक मुठी चावल दे रहे हैं अब हाँ हाँ तो जा कर लेलो पर हाँ यह मेरी पत्नी को जरूर दे देना रवश्य धन्यवाद आओ आओ चलो आओ अती मुर्ख आदमी जी कहिए क्या कारे है इसके बदले में आपके पती ने मुझे एक मुठी चावल लेने को कहा है केवल एक मुठी चावल? हाँ एक मुठी चावल यही मूल ले तैह हुआ है मेरा उनसे पता नहीं मेरे स्वामी को ही ऐसे मूर्ख कहां से मिल जाते हैं एक मुठी चावल ने अब इसे मोल लिया आप यहीं ठहर ये मैं लेकर आती हूँ ठीक है ये लीजिए एक मुठी चावल ये क्या कर रहे हैं आप हाथ छोड़िये मेरा हाथ छोड़िये मेरा स्वाव स्वावी बचाईए रक्षा कीजिए हुमारी स्वावी अरे ये तो तुम्हाई भावी का सोर है क्या होगी आकसमाद शिग्र चलो स्वावी बचाईए रक्षा कीजिए हुमारी रुख जाओ ये सब क्या है छोड़ो मेरी पत्नी का हाथ वही तो नहीं छोड़ सकता अन्यता मूले का अर्थ क्या रजाएगा साहूकार जी तात्पर्य यह यह है कि इसे एक मुठी चावल चाइए अर्थात इसे आपके पत्नी के मुठी के साथ चावल चाइए किन्तु यह कैसे संभब है कि चावल के साथ साथ कोई मुठी भी ले ले? बिल्गुल सम्भवे साहुकार जी और इसे सम्भव बना है आप जैसे धूरत और चालाग वेक्ती ने जिसमें भद्रा के श्याम बंड बकरी के मोल में उसकी श्वेद बकरी भी ले दी क्यों? सब ते कहा न साहुकार जी? भाईया, हमें लगता है कि ये वही है वही कौन? वही नहीं, ये प्रभू परशुराम जी है तो क्या, आप ही है है वन्ष के शत्रियों के संघारक? परशुराम जी है? उचित पैचाना, ये ही प्रभू परशुराम जी है जिनके भैसे स्वयम ये वराज भी काप उठते है नहीं, प्रभू, नहीं प्रभू, हमें शमा कीजे प्रभू हमें शमा कीजे प्रभू शमा कीजे प्रभू, हमें शमा कीजे प्रभू प्रभू अब हम कभी किसी के साथ ठगी नहीं करेंगे हमें शमा करें प्रभू हमें शमा कीजिए किन्त हुमारा शीष मत काटिएगा शमा प्रभू शमा ठीक है पहली और अन्तिम चेता होनी जैनत करो स्वयम धन कमा किसी के साथ छल करके नहीं हमें शुकारिया प्रभू प्रभू परशुराम की जैहो जैहो प्रभू परशुराम की उनकी वये से मुझे मेरी बकरियों का सही मुल्ले मिल गया जैहो प्रभु परशुराम की कौन है? समक्षाओ, दिखाई क्यों नहीं रेते? कौन हो तुम? मैं हूँ च्छायसुर ब्रम्बान की अनन्त गहराईयों से निकल कर तुम्हारे लोक में आया हो क्यों आयो या? तुम्हें ले जाने ये असुर तो अभी भी यहीं खड़ा है परन्त ये कैसे संभाव है? ये सब क्या हो रहा है? मैं आगे भाग क्यों नहीं पा रहा? क्यों कि तुम च्छायसुर के बंदी हो मूर्ख मानव? तेरी परचाही अब मेरे अधिकार में है भागना व्यर्थ है मूर्ख मानव याद है क्या हो तुम? श्रिष्टी में परिवर्तन श्रिष्टी का परिवर्तन? कैसा परिवर्तन? अधर्म की चाया का धर्म की चाया पर राच तेरी चाया मैं ले जाऊंगा और अधर्म की चाया तुझे दे जाओंगा अधर्म की जेहो जेहो चाया सुरकी तुम दोनों ने अपने बारे में सत्य बता कर बहुत ही अच्छा किया मनुष्य का भूत काल कैसा था इससे ज्यादा अधिक महत तो ये है कि उसका वर्तमान कैसा हो क्योंकि आगे चल कर वर्तमान ही भूत काल बन जाता है ये परिवर्तन तो प्रभु परुशुराम के कारण हुआ है, रिशिवर। जी, रिशिवर। हम ज्ञान प्राप्ति के लिए प्रभु परशुराम जी के आश्रम भी गए थे। किन्तु प्रभु परशुराम हमें वहां नहीं मिले। इसी लिए हम आपके पास आगे ज़्ञान प्राप्ति के लिए ज्ञान ज्यान ही होता है चाहे वो कहीं से भी प्राप्त कर लो किन्तु उसका उद्देश जन कल्यान के लिए ही होना चाहिए तुम दोनों के भीतर प्रभु परशुराम के कारण जो परिवर्तन हुए है वो अदभुत है देख रहा हूँ इस धर्ती लोक में धर्म का प्रचार प्रसार कुछ अधिकी हो गया है कि इन तो कोई बात नहीं चाया सुर इस लोक को अधर्मियों का अखारा बना देगा तुम दोनों जीवन के प्रतेक शेत्र में सफल रहोगे ये क्या था तुमने देखा कुछ आँ कुछ तो था तीवर्गती से चला गया पता ही नहीं चला रिश्वर आप हमें कुछ ज्ञान की बाते बोलने वाले थे ज्ञान चाहिए तो मेरी बात ध्यान से सुनो यदि तुम्हें जीवन में आगे बढ़ना है तो अहिंसा को त्याग दो और शष्ट्र उठा कर हिंसक बन जाओ क्या? तो सत्य बोले उसकी जिवहा काट दो अरे ये क्या बोल रहे हैं? जो पूजा करे, यग्य करे, उसे चिन भिन कर दो इस धर्ती को रक्त रंजित कर दो तुम्हारे कटारों से रक्त सोकना नहीं चाहिए समझे? ये आप क्या बोल रहे हैं गुरुदेव? जी गुरुदेव, वोर अनर्थ? ये हमारा नहीं, देत्राज छाया सुर का आदेश है धर्म का नाश हो, अधर्म की जय हो चल, चल, चल प्रभू, प्रभू, प्रभू बचा लीजिये प्रभू इस धर्ती को बचा लीजिये, रक्षा कीजिये, प्रभू रक्ष, रक्षा कीजिये, प्रभू क्या हुआ? इतने भैभीत क्यों हो? प्रभू, लोगों के व्यवहार अकसमाती परिवर्तित हो रहे है आमजन तो आमजन, रिशी गणवी असुर के प्रभाव से वंचित नहीं रहे असुर? कौन है ये असुर? मैं बताता हूँ प्रणाम बिदाम प्रणाम बिदाम पुत्र ये छाया सुर है पुत्र इसने अपने प्रभाव से सभी ग्रामवासियों को पीड़ित कर रखा है वो देखो सभी को अधर्मी बना दिया इस असुर ने मैं प्रणाम विले वे यार मैं मैं झाल कर राद़ र Vorsonnen पोत्रे राम ये कुछ समय के लिए शान्त हुएं कुछ समय पश्चात ये पुना लड़ेंगे ये भी असुर के प्रभाव के कारव तुम्हें इसमरण होगा पुत्र जब तुम्हारा युद्ध असुर संकेत से हो रहा था उसी समय तुमने अपने अनुष्टे उस पहाड को भस्त कर दिया गए उसके कुछ टुकडे धम्मांड के ग्रह से टकरा गए टकराने के पश्चात वह ग्रह अपने धान से हिल गए उसी कारण वहाँ एक परच्छाई बनी जो धरती लोग पर आई ये वही असुर चाय असुर है तो मुझे बर्मांड में कहां देख रहा है बालक मैं तो तेरे समक्ष ख़़ा हूँ ये देख अरे वहाँ हाद में धनुष्बार पहली बार किसी ब्रामन को इस मुत्रा में देखा है ब्रामन कबसे योधा बन गए बालक तो मुझे तू करतीत हो रहा है जिसने अभी अपना खिरावना छोड अपने पालने के बाहर पाउ रखा है इसलिए तू हमारे भू लोक की संस्कृती से बनिभिग गए है तुझे कदाचित तो ग्यात नहीं होगा ये भू लोक, ये भूमी पहले ब्रामनों की ही थी जिसे दान में शत्रियों को दी गई ताकि ब्रामन करम कांड कर सके और शत्री है तुझे जैसे दुष्टों का समझार अच्छा, तुमुझे छत्रिय नहीं अभी तु ब्रामन प्रतीत होते हो वो ब्रामन जो सदा से निर्बल रहे हैं इसलिए पहले ब्रामन धर निभा रहा हूँ तुमें श्रास्त्र से समझा रहा हूँ नहीं समझे तो उसके पर शात शल्स्तिर से समझाऊंगा लोनों उप्चार है मेरे पास इसलिए समय से पहले अपने ये दुष्ट विचार लो और वहीं चले जाओ जहां से आये हो अन्य था अन्य था चाय सुझ जो चाहेगा वही होगा हम बच गये परंतु ये क्या हम अपने स्थान से हिल नहीं रहे हैं हाँ मैं भी अपने स्थान से हिल नहीं पा रहा हूं क्योंकि तुम अब चायसुर के बंदी हो और अब होगा तुम्हारा चाया परिवर्तन चायसुर की जय हो अधर्म की जय हो इस असुर ने चाया परिवर्तन से असुर बना दिया है राम कि तुम मेरे शस्त्रों को फेग सकते हो ब्रामर कुमार किन्तु तुम मेरी अधर्म की चाया को नहीं काट सकते हो को देखो तुम्हारे गामवासी आपस में लड़ने जगणने लगे हैं मेरी अधर्म की चाया में लड़ रहे हैं अभी तो मैंने तुम्हारे स्रिफ गाम आशियों को अधर्मी बनाया है शीग रही संपूर्ण शिष्टी को अधर्मी बनाऊंगा और इससे पहले मैं तुझे खंडित-खंडित कर दूँगा पुद्राम, समाया अस्त्रों से इस असुर का वदा संपूर्ण है क्योंकि ये ब्रह्मांड के ग्रह चाया से उत्पन हुआ है क्या कहा आपने पिता माँ? यही कि अच्छाया से उत्पन असुर है, इसका अंत असंपभ है पुद्र दन्यवाद माती, मुझे ग्यात हो गया कि आप मुझे यही ग्यान देना चाहती है कि किसे भी अंदकार को अगर मिटाना हो तो उसके पीछे मत भागो अपी तु एक दीप्रकाशित करो अंदकार स्वता समाप्त हो जाएगा क्या सोच रहा ब्रामर कुमार मुझे समाप्त करने का विचार बना रहे हो छाया सुर्यों ही समाप्त नहीं होगा चलते हैं, पुन्हा मुलाकात होगी रुक जाओ पर शुराम तुम जैसो से दुबारा नहीं मिलता अच्छा, तो फिर क्या क्या मैं तुम्हारा व्द करके जाओं व्यास करके देख लो ब्राम्मन इस से पहले कि तुम मुझे पर वार करे मेरा एशस तेरी परचाई पर नहीं तेरे शरीर पर वार करेगा